कि गोलियों से सब जो है फैसले नहीं होते हैं बंदूकों से फैसले नहीं होते हैं उनके उनकी कॉश्चन्स जो हैं उनके सवाल जो हैं उनको एड्रेस करना पड़ेगा और आप उनको डरा करें उनको चमचागरी या उनको बहका कर या उनको लालश दे कर उस करांती के लोग करांती के जो लोग निकले हुए हैं उनको आप रोक नहीं सकते हैं और ये मेरा राय है और मेरी पार्टी को मैं इस राय दे भी चुका पहले भी दी गई मैं इसे भी इतना ही कहना चाह रहा हूं कि जो अभाव में होता है जिसको अधिकार नहीं मिलता जिसका अधिकार चीना जाता है कुछ उपर वाले लोग और उपर वारे लोगों की ताकत से जब उनका अधिकार चीनते हैं तो लोग जो है वो अपना अधिकार पाने के लिए अ काहुती देते हैं और अपने प्राणों को बली भी देते हैं और वो गलत करते हैंría जो कि ना उनकी बंदूग से कहलेगा ना इधर की बंदूग से कोई हल इसनीद है अगरलेगा तो बास्चीज से निकलेगा उनकी घूक है उनके जो अधिकार हैं उनको एड्रेस करने से निकले हैं आपके इस बात को मानता हूं कि यह आतंकवादी हरकतें एक एक ऐसी शुडवात से होती हैं यह नक्सल मुवमेट जो है यह अधिकारों को लेकर शुरू हुआ है इन इन अधिकारों को लेकर हमें लोगों के साथ में बैठना पड़ेगा और अगर जो लोग कहीं न कहीं आज अपने मार्क से भटक गए हैं उन भटके हुए लोगों को खीच कर लाना पड़ेगा और मुझे लगता है मेरी बात खत्म होगी धन्यवाद